India news sports में आपका स्वागत है। मैं हूं गोपाल शर्मा। हुजूर कर दी आते आते आपने देरी, pakistan team के लिए मैं कह रहा हूं, और ये बिल्कुल सही है क्योंकि बांग्लादेश के खिलाफ मुकाबला तो पाकिस्तान की टीम जीत चुकी है और इसी के साथ सेमीफाइनल के दौड़ में अभी भी बनी हुई है। जो रेस है वो अभी भी उनके लिए खुला है कि टॉप फोर में अभी भी जा सकती है। बांग्लादेश की टीम तो बाहर हो चुकी है। पहली टीम जो एलिमिनेट हुई है वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस से वो बांग्लादेश की टीम बन गई है। अभी तक नीदरलैंड्स भी नहीं हुई है, इंग्लैंड की टीम भी नहीं हुई है, लेकिन बांग्लादेश की टीम हो गई है। सबसे पहले सिनेरियो बताऊंगा किस तरीके से पाकिस्तान की टीम सेमीफाइनल में अभी भी जा सकती है, लेकिन सबसे पहले पॉइंट्स टेबल की स्थिति बता दूं कि पॉइंट्स टेबल क्या कहता है। पाकिस्तान पांचवें नंबर पर आ गया, सात मैचेस खेली है, तीन जीती है, चार मैच हारी है और दो मैचेस उसके बचे हुए हैं लीग स्टेज के अभी भी। और सबसे पहले जो एक तरीके से पड़ाव पार करना है, सबसे पहले तो यही है कि बचे हुए दोनों मुकाबले वो जीते, तभी एक तरीके से आने वाले जो रास्ते हैं वो आसान हो पाएंगे। तो मुकाबला किस किस देश के खिलाफ है? न्यूजीलैंड के खिलाफ है और इंग्लैंड के खिलाफ है। तो ये दोनों टीम टीमें तगड़ी हैं और उनको हरा पाना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा, लेकिन अगर टीमों को हरा देते हैं तो भी सेमीफाइनल में नहीं जाएंगे, उसके बाद भी दूसरी टीमों पर निर्भर रहना पड़ेगा। अब वो दूसरी टीमें कौन सी है जिन पर निर्भर रहना पड़ेगा, क्योंकि इनको खतरा है श्रीलंका, अफगानिस्तान जैसी टीमों से जो कि इनका खेल बिगाड़ सकती है। यही दो टीमें हैं जो पाकिस्तान का थोड़ा सा मतलब साथ दे सकते हैं और वहां पे वो उनको देखना पड़ेगा। आपको बता दूं कि ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका अफगानिस्तान को हरा दे, जो कि मतलब लगता है कि चलिए हरा देगी ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका अफगानिस्तान को, चलिए ये हो जाता है तो वहां पे पाकिस्तान के ये दूसरा पड़ाव हो जाएगा जो पार कर लेंगे। तीसरा पड़ाव क्या है? साउथ अफ्रीका और श्रीलंकन टीम न्यूजीलैंड को हरा देती है। मतलब इसमें आप देखिए कि साउथ अफ्रीका हरा देगी लेकिन न्यूजीलैंड को श्रीलंका मतलब एक तरीके से हरा पाई ये थोड़ा सा कहना मुश्किल है। अगर हरा देती है तो तीसरा पड़ाव आप पार कर लेंगे, वो उनके लिए थोड़ा सा बेनिफिट होगा। लेकिन जब न्यूजीलैंड का मुकाबला श्रीलंका के साथ होगा तो पाकिस्तान टीम श्रीलंकन टीम को बैक करते हुए नजर आएगी फुल स्ट्रेंथ के साथ कि वो जीते और दुआएं करते हुए नजर आएंगी, तभी सेमीफाइनल के लिए वहां पे pakistan team जा सकती है। वहीं जो लास्ट सिनेरियो है कि India beat Sri Lanka and Netherland, ये भी संभव हो सकता है क्योंकि जिस लय में भारतीय टीम है, श्रीलंकन टीम को दो नवंबर को और लीग स्टेज का आखिरी मुकाबला नीदरलैंड के खिलाफ जो होने वाला है उसमें अगर हरा देती है तो वहां भी जा सकती है टीम। तो ये सिनेरियो है एक तरीके से, लेकिन वही है कि अगर इसमें से एक दो इधर उधर हुआ तो पाकिस्तान की टीम बाहर हो जाएगी हो जाएगी जो कि एक तरीके से कह सकते हैं उनके लिए बड़ा सेटबैक, क्योंकि वर्ल्ड चैंपियन उन्नीस सौ बानवे की टीम वर्ल्ड कप से थोड़ा सा टॉप फोर में ना जा पाए, ये उनके लिए थोड़ी सी समस्या रहेंगी। देखना होगा कि किस तरीके से आगे बढ़ती हुई नजर आएगी पाकिस्तान की टीम। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।